Subscribe कीजिए ट्रिकी बॉय सिड चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए।
तो दोस्तों Redmi Note 5 Pro users के लिए काफ़ी अच्छी खबर आ गई है, क्योंकि xiaomi ने कंफर्म कर दिया है कि अब Redmi Note 5 Pro के यूजर्स को Android 9.0 यानी पाई का अपडेट अब मिलेगा। तो ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट xiaomi की तरफ से कर दी गई है। तो इस अपडेट में अब आपको क्या क्या नए स्पेशल फीचर्स मिलेंगे और ये कब तक मिलेगा और इसके ग्लोबल जो बीटा वर्जन है उसके रिलीज होने के चांसेस कब तक हैं, तो ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हो ट्रिकी बॉय सिड चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों काफ़ी दिनों से ये बातें चल रही थी कि Note 5 Pro को Android Pie का अपडेट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। कुछ लोग कह रहे थे कि ओरियो के बाद से Note 5 Pro कोई अब कोई अपडेट नहीं मिलेगा, यानी एंड्रॉयड की बात करें तो एंड्रॉयड अपग्रेड नहीं होगा। और कुछ लोग बात कर रहे थे कि मिलेगा, लेकिन ये अब ऑफिशियली यहाँ पे MIUI के जो ऑफिशियल फॉर्म है उस पर ये अनाउंसमेंट की गई है। चूँकि सबसे पहले तो ये चाइना जो MIUI का चाइना थ्रेड का फॉर्म है उस पर अनाउंसमेंट की गई थी, क्योंकि वहाँ पर कुछ ग्लोबल वर्जन इसका लॉन्च कर दिया गया है कुछ डिवाइसों में। तो उसी के बेस पे यहाँ पे ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई कि यहाँ पे अब Note 5 Pro users को अब ऑफिशियल पाई का अपडेट मिलेगा, जो कि होगा 10.3.2.1.0 का, और ये बेस्ड होगा एंड्रॉयड 9.0 यानी Android Pie पे। तो इस अपडेट में काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो कुछ जो लीक फीचर्स के आधार पे सुनने में आ रहे हैं उसमें से मेन मेन जो बड़े हाईलाइटेड चेंजेस है मैं वो बता देता हूँ। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे कैमरे में 4K recording मिल जाएगी, जो काफ़ी दिनों से हम अपडेट में वेट करते थे, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे कि 10.2 का भी जो अपडेट लेटेस्ट आया है उसमें भी आपको 4K recording नहीं मिल रही है। लेकिन ये अब एंड्रॉयड 9.0 यानी पाई वाले अपडेट में आपको यहाँ पे 4K recording enable कर दिया गया है, तो आप उसमें 4K recording आप कर सकते हो। उसके बाद से उसमें ग्रुप सेल्फी का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें अगर आप कई सारे लोग हो तो आप उसमें ग्रुप सेल्फी भी ले सकते हो। कैमरे में AI detection को इनेबल किया गया है और उसके बाद से काफ़ी उसमें इंप्रूवमेंट दिया गया है, क्योंकि 9.0 पाई का जो अपडेट है वो काफ़ी स्पेशल है और काफ़ी उसमें ज़्यादा फीचर्स आएंगे। तो इसीलिए इसमें ये दो चार जो टॉप फीचर्स हैं वो हाईलाइटेड हुए हैं Note 5 Pro में। तो उसके बाद से हम बात करें इसमें कि ये कैसे कंफर्म है कि इसमें आएगा, तो काफ़ी जब से ये न्यूज़ अनाउंस हुई है कि मतलब Note 5 Pro को Android 9.0 पाई का अपडेट मिलेगा, तो काफ़ी सारे लीक्ड स्क्रीनशॉट आ रहे हैं। लेकिन वो स्क्रीनशॉट पे हम कंफर्म बात नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ स्क्रीनशॉट में एंड्रॉयड का सिक्योरिटी पैच 5 जनवरी का है और ऐसा हमें पता है कि xiaomi कभी भी कोई भी सिक्योरिटी पैच ऐसा एक तारीख के अलावा कभी नहीं देता। जैसा कि आपको पता होगा कि अभी जो हमारे फोन में अपडेट चल रहा है 10.2.1.0 का, उसमें भी आप देख सकते हो कि दिसंबर 1 का अपडेट है। तो एक दो स्क्रीनशॉट है जिसमें मुझे 5 जनवरी का अपडेट देखने को मिला, जो कि एंड्रॉयड 9 पे बेस्ड था, जो कि 10.3.1.2.1.0 पे रन कर रहा था। तो वो स्क्रीनशॉट पर हम विश्वास नहीं कर सकते क्योंकि वो मे बी फेक हो सकता है, लेकिन न्यूज़ ये कंफर्म हो गई है। अब बात करें इसके रिलीज होने की, कब तक इसका बीटा वर्जन आ सकता है, तो बात करें तो सितंबर तक इसका, ये सितंबर क्या उससे पहले ही इसका बीटा वर्जन आ सकता है टेस्टिंग के लिए, क्योंकि इसकी टेस्टिंग अब स्टार्ट कर दी गई है और ऑफिशियल स्टेबल वर्जन भी जल्दी देखने को मिलेगा। तो इस मतलब 3-4 महीने या इस साल के लास्ट तक तो नहीं, लेकिन 3-4 महीने के अंदर आपको एंड्रॉयड 9 जो कि पाई का अपडेट है वो आपको नोट 5 प्रो में देखने को मिल सकता है। आप इसे स्टेबल यूज कर सकते हो। तो ये कुछ हाईलाइटेड जो फीचर्स थे मैंने बताए हैं। अब वेट करते हैं कि इसमें जो इसका स्टेबल अपडेट वो कब तक आता है या बीटा अपडेट है वो कब तक xiaomi launch करता है नोट 5 प्रो के लिए। तो ये थी कुछ news Redmi Note 5 Pro users के लिए, जो कि काफ़ी बढ़िया न्यूज़ थी। काफ़ी दिनों से इसका वेट किया जा रहा था, यह फाइनली ऑफिशियली कंफर्म हो गया है कि अब xiaomi से Note 5 Pro users को यहाँ पे एंड्रॉयड 9.0 यानी पाई का अपडेट देगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो पे कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करें, और ये वीडियो अपने xiaomi users, specially उन यूजर्स के साथ जो Note 5 Pro को यूज करते हैं उनके साथ शेयर करना ना भूलें। और आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक के लिए thanks for watching, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। See you soon.